ओ जी good morning है, सुबे के 9 बज रहे हैं, उठो यारो, और वीडियो देखो यार, चाहे आप रात के 8 बज़े देखो, चाहे आप सुबे के 9 बज़े देखो, चाहे आप दिन के 12 बज़े देखो, बट वीडियो पूरी देखना, क्योंकि मजा आने वाला है, कुछ बहुत सारे के साथ रहते हुए हमने युनाइटेड ने 99 का ट्रेबल जीता था जी हां ये असिस्टेंट मैनेजर थे उस टाइम पर ये सर एलेक्स फर्गुसन के युनों सेकिंड हैंड मतलब क्या कह सकता हूं सब्सिट्यूट थे और इन्हों ने ही उस 99 टीम को ट्रेइन किया था अब स् लीग में इन्होंने 20 जो एक टीम है उसके साथ लीग जीती थी अब यहां पर उस डच लीग को जीतने के टाइम एरिक टनहाग वाजिस अस्टेंट 2008-2009 के टाइम पर और अभी कल बीती रात स्टीव मेकलेरन के साथ एक मीटिंग की गई है जिसमें स्टीव मेकलेरन से एरि इस चीज़ पर रिपोर्ट बनानी शुरू कर दी है कि स्टीव मेकलेरन अगर एरिक टनहाग आते हैं तो वो एस असिस्टेंट वर्क करेंगे एरिक टनहाग के लिए अब यह पहला नाम नहीं है जो जुड़ा है एक पिछले प्लेयर या पिछले मैनेजर का जो जो में एक ट्विस्ट यह आ गया है कि PSG ने हाथ खड़े कर दिये हैं कि अगर United आए और बात करना चाहे PSG से पॉचेटीनो के बारे में तो पॉचेटीनो विल लेट पॉचेटीनो गो और उसके पीछी रिजन यह पता जा रहा है कि कहीं ना कहीं PSG ने अपना भाई क्रेक कर ली है विद किलिन एमबापे वो उसको extension देने को तयार है और किलिन एमबापे out of nowhere वो extension sign करने को तयार है अब कैस के पीछे वज़े यह है कि पॉचेटीनो के जाने की वज़े से किलिन एमबापे एक नया contact sign कर रहे है या जने दिन जिदान की confirmation कहीं ना कहीं प देखते हैं क्या चलता है अब क्योंकि पीएजी की बात चल रही है तो पॉल पॉगबा की बात क्यों नहीं होगी तो भाईया पॉल पॉगबा के बारे में यह news आ रही है कि पीएजी आ ट्राइंग दर लेवल बैस तो गेट पॉल पॉगबा ऑन बोर्ड एन पॉल पॉगबा और मीनो रायोलक साथ हाँ भाईया मीनो रायोला पॉल पॉगबा की एजेंट है तो उनके साथ बात करना जरूरी है क्योंकि वो बिन पेंदी का लोटा है मोटा वो कहीं भी लोडग जाता है तो पीएजी चाती है कि सीजन शुरू होने से पहले ही पॉल पर है कामविंगा का कॉंट्रेक्ट उनको फाइल करना है तो ये दो साइनिंग में डेट करना चाहती है बार्सा नहीं युवेंतस में बी बट यू डोंट नो पीएजी इस डैट वन क्लब जो की वेज डिमांड भी पूरी कर सकती है पॉल पॉगबा की और साथी साथ पॉ पॉगबा की वो और जिदान की वो इक्षा पूरी होती है या नहीं अब देखो यार मार्च के महीने का प्लेरोदा मन्त दिया गया है क्रिस्टियानो रोनाल्डो को बट रोनाल्डो ने उसके बाद जो मैसेज लिखा है ना इंस्टाग्राम पे बहुत ही जैन्विन है बहुत ही सही मैसेज है और एक राइट मेंटालिटी के बंदे की वो एक मैसेज शो करता है रोनाल्डो ने लिखा है कि इंडिविजल अवार्ड मेने अपनी जिंदगी में बहुत जीते हैं और यह इंडिविजल अवार्ड हमेशा माइने रखते हैं बट जो चीज माइन को मुझे पता है कि बहुत सारे लोग यह पूछेंगे कि मोहक भई आपका क्या स्टैंस है रूनी वाले स्टेटमेंट के ऊपर के रूनी ने ब्लेम किया है कि रूनाल्डो सिर्फ और सिर्फ गोल्स प्रोवाइड करता उसके लावा कुछ प्रोवाइड नहीं करता अब अगर आपने वो रूनी वाला सेगमेंट पूरा देखा होगा गाईज तो आपको समझ में आया होगा कि रूनी के बात करने का तरीका और रूनी ने जो बोला है उसमें जो प्रिजेंट किया गया है मीडिया में जमीन आस्मान का अंतर है रूनी का कहना यह था कि रूनाल्डो इस still a goal scoring machine, but age के साथ, ronaldo का game, काफी हद तक restrict हुआ है, और इसमें कोई manah नहीं कर सकता, ronaldo की ball playing ability में कमी आई है, ronaldo का hold up play, काफी regress, तो इसमें, अगर कोई आके यह कहता कि, नहीं, यह चीज गलत है, तो भाई मैं नहीं मानता, क्योंकि वो चीज़ आप हर दिन देख रहे हो बट रूनी ने ये भी कहा है कि रूनाल्डो के आजू बाजू आपको यंग्स्टर्स की जरुवत है और ऐसे यंग्स्टर्स जो की हंगरी हो सक्सेस के लिए जितना हंगरी रूनाल्डो है कि रूनाल्डो के इर्द गिर्द उनको एक कुछ ऐसे प्लिस लेके आने पड़ेंगे जो कि अंबीशियस हो जो कि जीतने के लिए खेल रहे हो और अल्टिमेटली एक साल के बाज जब रूनाल्डो जाएंगे तो आपके पास एक ऐसा स्कॉर्ड हो कि बिना रूनाल्डो के कोप अप करने को तयार हो बात समझने के दो तरीके होते हैं एक होता है लाठी लेके भाई पीछे बस दौड़ पड़ो किसी बात के और लट बजाना शुरू गर दो और एक होता है शान्ती से उस बात का समझो कि मतलब क्या है उस sentence के पीछे उस पूरे segment के पीछे तो I think आप लोग की बुद्धी अगर मोटी नहीं है और अगर आपको समझने की थोड़ी बहुत शमता है आपके अंदर तो आप उस segment को पूरा सुनोगे तो आपको समझ में आएगा कि रूनी क्या कहना चाहता है क्या नहीं कहना चाहता है यह blind hatred और blind trust की पट्टी हटाईए क्योंकि अगर रूनी ने कुछ बोला था तो मैं रूनी को लतार था He is my goat but at the same time Ronaldo is also my goat तो मैं यह नहीं कहूंगा कि मैं एक को बचाने चक्कर में दूसरे को लतार दूँ दोनों अपनी जगए सही है और दोनों ने जो किया है अपने करियर में वो कोई और कर नहीं पाया और यहाँ पर रूनाल्डो का जो stance है अभी at this point of time बहुत सही है रूनी का जो कहने का मतलब था वो भी बिल्कुल सही था टी शर्ट पर message है inspire ठीक है ना तो इन दोनों ने ही generations को inspire किया है आप अगर United की किसी fans से बात करोगे तो majority fans यहीं बोलेगे उन्होंने रूनाल्डो के जाने के बाद से अगर किसी एक player को देखा हमेशा वो था वेन रूनी और रूनाल्डो ने खुद अपने interview बोला है कि he missed playing alongside Wayne Rooney क्योंकि Rooney ने इतना sacrifice किया है हर एक player के लिए कि कहीं न कहीं लोग उसको you know undermine कर जाते हैं बट come on यार he's Wayne Rooney, he's Vaza the greatest Man United goal scorer ever और हाँ ठीकर रूनाल्डो सरपास कर जाएगा अगर वो जल्दी आ जाता क्लब में ऐसा वैसा बट जितने sacrifices उरूनी ने किया उतने किसी ने नहीं कि इस क्लब के लिए now coming back to that whole managerial setup वाला thing तो यहाँ पर James Garner की news आई है कि James Garner को जो pre season 2 रोगा उसमें मौका दिया जाएगा नए manager को impress करने का मेरा मानना यह है कि James Garner जैसा player is way better than Scott McTominay is way better than majority of the midfielders in the squad और यहाँ पर अगर यही सेम चीज अगर Liverpool सोचती Arnold के case में अगर यही सेम चीज Man City सोचती Forden के case में तो आज Forden या Arnold इस level पर खेल रहे होते क्या दोनों clubs के लिए नहीं तो हम कब तक इस बात से भागते रहेंगे कि भाई अगर जब तक हम Garner को मौका ही नहीं देंगे तब तक हमें पता कैसे चलेगा कि Garner ready है या नहीं और Garner अगर रेड़ी है तो give him time he is way better than Scott McTominay आप Nottingham Forest में उसकी performance उठा कर देखिए आपको पता चलेगा अगर आपके पास number 9 की position में Edison कवानी नहीं है और Ronaldo भी नहीं खेल रहा है तो आप Charlie McNeil को option पर रखिए ना Charlie McNeil अरे जब तक तुम खिलाने का time ही नहीं दोगे जब तक उसको तुम playing minutes नहीं दोगे तो तुम कैसे बोल सकते हो कि वो अच्छा नहीं करेगा वो अच्छा नहीं कर सकता this whole mentality of Manchester United is the reason कि हम आज भी सफर कर रहे है 9 साल के बाद भी अब यहाँ पर Erickton है के case में plus point यह है कि majority लोग favor में Erickton है के अब वो dressing room divided है और dressing room की एकतनी बख्चोदिया है पता है क्या कि लोग यह कह रहे है कि Ralph Rennick से players का fallout हुआ है और उनको नहीं लगता कि Ralph Rennick वो manager है जो कि United को top 4 में ले जा सकते इसलिए उनको कहीं न कहीं Erickton है कि choice जो कि Ralph Rennick ने रखी है उस पर भी सवले नेशन खड़े करने शुरू कर दिये क्या गांडू बनती है भाई यह क्या चुतियापा है come on be realistic तुम हो वो reason जो कि United अच्छा नहीं कर रही है Erickton है गाएगा मैं उसके उपर शुरू के 2 सीजन बिल्कुल pressure नी डालूँगा कि मुझे trophy चाहिए यह चाहिए वो चाहिए आप आराम से पूरे पूरे दो सीजन लो develop करो team को तीसर सीजन में आप progress दिखाओ number 2 पे finish करो या थर्ड पे finish करो बट आपको proper freedom मिलनी चाहिए अगर आप एक team को develop करना चाहते हो और अगर वो freedom नहीं दी गई तो यहाँ पर हर manager को एक particular time period चाहिए होता है एक particular time frame चाहिए होता है अपनी team पे work करने के लिए तो थोड़ा time देना जो भी manager आए चाहिए वो pochettino आए चाहिए और मैं यहाँ बैठा हूँ आपको हर एक live update देने के लिए United के regarding तो चैनल को subscribe करना मत भूलना अगर आप इस चैनल पे नए हो और वीडियो को like करना और comment करना बिल्कुल मत भूलिएगा क्योंकि algorithm में बहुत help करता है तो till then goodbye, take care और I hope के भाई Eric Tenhaigी आए और अगर Steve McLaren आ रहे है तो भाई एक अच्छा एक representative हमारे क्लब में च्योंकि इस क्लब को जानता है अगर हम Steve McLaren के अलावा Eric Tenhaig को option दे कि वो किसको ले के आना चाहरे है तो that will make more sense क्योंकि आप शुरू में अगर थोप दोगे Steve McLaren को Eric Tenhaig क्योंपर तो आप कहीं न कहीं है बाकी अट्लेटिको मेडरिट वाला गेम का प्रिव्यू है और जो Chelsea versus मेडरिट का प्रिव्यू है वो मैं दूसरे चनल पर डालूँगा तो वो देखना मत भूलेगा तिल देन गुडबाई टेक कैर